Hello student, welcome to our math class. आज हम जो है नंबर नेम पढ़ेंगे। नंबर नेम, नंबर नेम कैसे लिखेंगे हम, आज हम ये पढ़ेंगे। सबसे पहले जानेंगे डिजिट को, समझेंगे डिजिट क्या होंगी। डिजिट पहले जान लेते हैं इसके लिए। Seven two five six, how many digits? One two three. कितने डिजिट हैं इसमें? थ्री डिजिट हैं। ऐसे हम कोई दूसरा नंबर लिखते हैं, five seven eight five six two. इसमें कितनी डिजिट हैं? इसमें फाइव डिजिट है। इसको काउंट करिए ज़रा हमारे साथ, seven two five zero zero two five. इनको काउंट करके बताइए ज़रा, one two three four five six seven. कितनी डिजिट हैं? सेवन। कुछ ऐसे ही हम जो है आज नंबरों का नंबर नेम कैसे लिखेंगे वो जानेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको जो है प्लेस वैल्यू चार्ट का पता होना चाहिए। तो हम आज सीखेंगे इंडियन प्लेस वैल्यू चार्ट के अकॉर्डिंग नंबर नेम कैसे लिखेंगे। Indian place value chart, Indian place value chart, इसको कैसे करेंगे? आपने पहले पढ़ चुका है कि सबसे शुरू में क्या होता है। सबसे शुरू में वंस होता है, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, ये हमने शॉर्ट में लिखा है, ten thousand, lakh, ten lakh, crore and ten crore. ठीक है, ये हम इतने हैं, हम फिर से पढ़ेंगे इनको। क्या है ये? Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore, ten crore. Repeat it again, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore and ten crore. हम इस तरीके के नंबरों का जो है नंबर नेम आज कैसे लिखेंगे वो समझेंगे। हमारे पास ये नंबर लिखी है इसका सबसे पहले हम इसका नंबर नेम सीखते हैं। इंडियन प्लेस वैल्यू के अकॉर्डिंग जो है सबसे पहले जो है थ्री डिजिट के बाद कॉमा लगता है। इंडियन प्लेस वैल्यू के अकॉर्डिंग जो है, मान लीजिए हमारी कोई नंबर लिखी है यहाँ पे six seven six five four three three, हमें यहाँ पर एक कॉमास पुट करना है according to the Indian place value chart. कैसे करेंगे? तो फर्स्ट कॉमा जो है आफ्टर थ्री डिजिट, पहला कॉमा जो है थ्री डिजिट के बाद होगा, वन टू थ्री। हम इधर से काउंट करेंगे क्योंकि हमने वंस लिखना इधर से स्टार्ट किया, तो वंस टेंस ये हो गया। अब आगे जो कॉमा रहेगा टू डिजिट के बाद रहेगा, ये वन टू और ये। अब ऐसे ही कॉमा आगे हम टू टू डिजिट के बाद कंटिन्यू करेंगे, लेकिन ये ध्यान रखना है कि जो सबसे पहला जो काम कॉमा लिखेंगे लगाएंगे वो after the three digit and rest of commas after the after the two digit. ठीक है, तो हमने यहाँ थ्री डिजिट के बाद कॉमा लगा दिया है। इसको पढ़ेंगे कैसे? वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड। तो थाउजेंड की जगह पर कौन आया है? थाउजेंड की जगह पर सेवन है। तो पढ़ेंगे क्या हम इसको? सेवन थाउजेंड, सेवन थाउजेंड लिख लिया। अब ये क्या है? वंस टेंस हंड्रेड, हंड्रेड में क्या है? सिक्स। लिखेंगे हम सिक्स हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड। अब वंस और टेंस को दोनों को हम साथ में पढ़ते हैं तो क्या लिखेंगे इसे? ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव। ये इनका नंबर नेम लिखना हो गया। ओके, नेक्स्ट अब आपको दूसरा देते हैं हम। अब इसे कुछ बड़ी नंबर लेते हैं, दूसरी नंबर लेते हैं। जैसे हमने लिया, हमने आपको पहले बोला था कि हम इसको इंडियन प्लेस वैल्यू के अकॉर्डिंग कर रहे हैं, तो इंडियन प्लेस वैल्यू के अकॉर्डिंग जो है first comma after the three digit, तो one two three, three digit and next comma after the two digit, it means one two, next. Okay, ये टू डिजिट तो है ही है। अगर और आगे कोई नंबर होती तो हम यहाँ पर कॉमा लगाते, यहाँ पे। ठीक है, अब इसका हम पढ़ते हैं, कैसे पढ़ेंगे इसको? Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh. तो जब फिर टेन लाख आएगा तो हम दोनों नंबरों को साथ में मिला के पढ़ लिखेंगे। फिर से पढ़ लेते हैं, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh. तो हम इन दोनों नंबरों को जहाँ पर टेन लाख है, मतलब टू और ज़ीरो को साथ में, तो टू और ज़ीरो क्या होगा? ट्वेंटी, इसमें ट्वेंटी लाख।
Twenty lakh, twenty lakh finish, ones tens hundred thousand ten thousand, इसका मतलब fifty three thousand, fifty three thousand. Okay, next हमारा five hundred sixty seven, five hundred sixty sixty seven, ये हम इनका ऐसे नंबर नेम लिखेंगे। ओके, थिंक समझ में आ रहा होगा। मैं और कोई दूसरी नंबर लेता हूँ, जैसे हमने लिया कुछ उससे भी बड़ी नंबर लेते हैं। हमने कहा आप फर्स्ट डिजिट, फर्स्ट कॉमा जो है आफ्टर द थ्री डिजिट, तो फर्स्ट कॉमा हम अप्लाई करेंगे वन टू थ्री, ये next comma after the two digit one two, next comma after the two digit. Okay, इसका नेमिंग करेंगे, सब कैसे करेंगे, ones tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore and ten crore. हमने बोला था कि जब भी टेन आएगा तो हम दोनों नंबरों को साथ में पढ़ेंगे, इसमें it means three and zero को, थ्री और ज़ीरो को जब हम एक साथ पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे थर्टी, तो लिख लेते हैं यहाँ पर हम थर्टी, थर्टी लिख लिया। ओके, लेकिन ये था क्या, इसका कौन सी प्लेस था, ये टेन करोड़ की जगह पे था। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे थर्टी करोड़। नेक्स्ट है, अब इनको लिखेंगे, ये कहाँ का था, पढ़ लेते हैं फिर से, ones tens hundred thousand ten thousand lakh and ten lakh. हमने अभी बताया आपको कि जब टेन लाख होगा तो हमें दोनों नंबरों को साथ में लेना है, it means five और ज़ीरो को, फाइव और ज़ीरो को हम साथ में लेंगे। फाइव ज़ीरो का फिफ्टी मीन्स फिफ्टी लाख, लाख का था ना, अब ये तो हो गया, यहाँ तक आप ढकिए इसको, बचा क्या हमारे पास, यहाँ से अब लिखना है हमें, तो इनको काउंट कर लिए ones tens hundred thousand ten thousand, means हमारे पास है टेन थाउजेंड आए तो हम मतलब दोनों को साथ में लेंगे, जीरो और टू को, और ज़ीरो और टू को क्या पढ़ेंगे, ज़ीरो और टू को हम क्या पढ़ेंगे, ये क्या पढ़ेंगे, ट्वेंटी नहीं, इसको हम टू पढ़ेंगे। ठीक है, तो हम लिखेंगे क्या यहाँ पे, टू, टू थाउजेंड, टू थाउज़ेंड हो गया, टू थाउजेंड हो गया। बचा क्या हमारे पास? Five hundred thirty five, five hundred thirty five. Okay, I think समझ में आ गया होगा ये चीज़। अच्छा, आप इसको ज़रा आप करिए, ज़रा मेरे साथ करते जाइए आप इसको, इसको ज़रा आप करिए अपने से साथ साथ करते हैं इसको हम। सबसे पहले इसमें हम कॉमास अप्लाई करेंगे। हमने बोला according to the Indian place value chart we, uh, we will apply comma after the three digit, it means one two three. Okay, next comma after the two digit, ये हुआ। अब इनका हम पढ़ेंगे वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड के according, ones tens hundred thousand ten thousand lakh and ten lakh. It means fifty three lakh. फिर क्या है, अब ये ज़ीरो ज़ीरो है, ones tens hundred thousand ten thousand, जहाँ पर हमारा थाउजेंड की जगह है वहाँ पर सब ज़ीरो है, तो उसको हम नहीं लिखेंगे। अब हम ज़ीरो नहीं लिखेंगे, अब कहाँ से करेंगे, five hundred thirty five, five hundred thirty, five hundred thirty five. Okay, समझ में आ गया होगा। तो कुछ आप अब होमवर्क में कर लीजिएगा, मैं आपको कुछ नंबर दे रहा हूँ, होमवर्क में कर लीजिएगा कुछ नंबरों का। जैसे कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट is ये है, second number, okay I think कर लेंगे आप। ओके, पहले पता है आपको, पहले सबसे पहले हम कॉमा अप्लाई करेंगे। कॉमा अप्लाई करने के बाद उनको हम पढ़ेंगे वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड का प्लेस वैल्यू पढ़ेंगे। प्लेस वैल्यू के अकॉर्डिंग जो है जहाँ पर टेन होगा, जहाँ पर जैसे टेन लाख टेन थाउजेंड या टेन करोड़, जहाँ पर टेन आएँगे उनको हम दोनों को साथ साथ पढ़ेंगे, साथ साथ लेंगे और फिर साथ साथ लिखेंगे, फिर उनको ढकते जाएँगे, आगे की जितनी डिजिट है उनको हम लिखते जाएँगे। इस तरीके से हमारा नंबर नेम सेवन से सेवन एट नाइन डिजिट की हम बड़े आसानी से कर लेंगे। सच एज इनको आप अपने से प्रैक्टिस करिएगा इन नंबरों का। मिलते हैं आपको अब नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you student.